jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। सीएम Hemant कल्पना सोरेन के साथ असम में आज शादी की सोलहवीं वर्षगांठ मना रहे हैं। मुख्यमंत्री hemant Soren आज अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ शादी की सोलहवीं वर्षगांठ मना रहे हैं। hemant Soren और कल्पना सोरेन इस समय इस शानदार और यादगार लम्हे को असम में सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज परिवार संग असम के गुवाहाटी स्थित कामाख्या मंदिर में पूजा अर्चना कर मां कामाख्या को Jharkhand और Jharkhand वासियों के उत्तम स्वास्थ्य, सुख, शांति और समृद्धि की कामना की। इधर Jharkhand में मुख्यमंत्री hemant Soren के शुभचिंतक और उनकी पार्टी Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं और नेताओं ने इंटरनेट मीडिया पर तरह तरह की तस्वीर शेयर कर विवाह वर्षगांठ की बधाई दी है। Jharkhand में बढ़ी कनकनी के बीच फिर बारिश के आसार। Jharkhand में ठंड बढ़ गई है, धूप खिलने के बाद भी कनकनी है। मौसम विभाग की माने तो 9 फरवरी से एक बार फिर मौसम का मिजाज बदलेगा। वहीं 10 फरवरी को राज्य के उत्तरी तथा मध्य भागों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इसे लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। 11 फरवरी से मौसम साफ रहने का अनुमान है। राजस्थान से आए पश्चिमी विक्षोभ के बाद मौसम साफ होते ही ठंड बढ़ गई है। न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया है। Jharkhand में भोक्ता समुदाय के लोगों के लिए बड़ा झटका। राज्यसभा में सरकार ने सोमवार को एक संशोधन विधेयक पेश किया, जिसमें Jharkhand में भोक्ता समुदाय को अनुसूचित जाति की सूची से हटाने और कुछ समुदायों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने का प्रस्ताव किया गया। केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने सदन में संविधान आदेश विधेयक 2022 पेश किया है। इस विधेयक में Jharkhand राज्य में अनुसूचित जनजाति की सूची में से भोक्ता समुदाय को हटाने के लिए संविधान आदेश 1950 और अनुसूचित जनजाति की सूचियों में कुछ समुदायों को शामिल करने के लिए संविधान आदेश 1950 में और संशोधन का प्रस्ताव किया गया है। ईवीएम वेयर हाउस का निरीक्षण करने पहुंचे Ranchi उपायुक्त। Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन ने आज सोमवार को मोराबादी के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम मोराबादी स्थित ईवीएम वेयर हाउस का निरीक्षण किया और सुरक्षा को लेकर निर्देशों का पालन करने को कहा। उन्होंने कहा कि ईवीएम के रख रखाव में भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशों का पालन हर हाल में सुनिश्चित करे। इस दौरान विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के प्रतिनिधि, उप निर्वाचन पदाधिकारी रामवृक्ष महतो एवं वेयर हाउस की ड्यूटी पर उपस्थित पदाधिकारी व कर्मचारी उपस्थित थे।
क्राइम कंट्रोल के लिए Ranchi के सभी इलाकों में लगाए जाएंगे सीसीटीवी कैमरे। राजधानी के शहरी क्षेत्रों में क्राइम कंट्रोल के लिए सिटी एसपी ने सभी थानेदारों से इलाका चिन्हित कर सीसीटीवी कैमरे लगाने के लिए प्रस्ताव तैयार करने का निर्देश दिया है। पुलिस अधिकारियों के अनुसार थाना प्रभारी स्तर से अपने अपने थाना क्षेत्र में संवेदनशील और भीड़भाड़ वाले इलाकों को चिन्हित करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके बाद उक्त स्थलों पर सीसीटीवी की संख्या लगाने को लेकर Ranchi पुलिस की ओर से पुलिस मुख्यालय को प्रस्ताव भेजा जा सकता है। Jharkhand कांग्रेस के सभी 18 विधायक आज राहुल गांधी से करेंगे मुलाकात। Jharkhand कांग्रेस में राजनीतिक समीकरण तेजी से बदला है। केंद्रीय नेतृत्व ने संगठन की साख बढ़ाने को लेकर कवायद शुरू कर दी है। आरपीएन सिंह के पार्टी छोड़ने के तुरंत बाद अविनाश पांडे को प्रभारी बनाकर कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व ने संगठन को एकजुट करने में जिम्मा सौंपा था। पहले प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने दिल्ली जाकर पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी से मुलाकात की। इसके बाद प्रभारी अविनाश पांडे व सह प्रभारी उमंग सिंघार ने तीन दिनों तक Ranchi में प्रवास कर पार्टी नेताओं के साथ मैराथन बैठक कर उनकी बातों को सुना। यहां के नेताओं कार्यकर्ताओं की बात को केंद्रीय नेतृत्व तक पहुंचाया। इसके बाद अब सत्रह सदस्यीय समन्वय समिति बनाकर यह संकेत देने का काम किया है कि फिलहाल पार्टी में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं होगा। Jharkhand के 11 जिलों में 50 से कम एक्टिव केस। फरवरी के शुरुआती सप्ताह में कोरोना की तीसरी लहर का प्रभाव कम हो गया है। Jharkhand में हालात दोबारा बेहतर हो रहे हैं क्योंकि 11 जिलों में कोरोना के 50 से कम एक्टिव केस रह गए हैं। सबसे कम एक्टिव केस जामताड़ा में है जो 11 है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि कोरोना के नए वेरिएंट का प्रभाव इसलिए कम हो रहा है क्योंकि 18 साल से अधिक उम्र वाले छियानवे प्रतिशत को पहला डोज और इकसठ प्रतिशत को पूर्ण टीकाकरण हो चुका है। केंद्र सरकार के सुझाव के अनुसार Jharkhand के सात जिलों में भी खोले जा सकते हैं स्कूल। Jharkhand में कोरोना संक्रमण की दर अब सामान्य स्तर पर है। सरकार ने कुछ दिन पहले राज्य में स्कूलों को खोलने का फैसला संक्रमण दर का आकलन करने के बाद लिया था। शिक्षा विभाग ने आपदा प्रबंधन विभाग को सभी जिलों में स्कूल को खोलने का प्रस्ताव भेजा था। हालांकि आपदा विभाग द्वारा Jharkhand के सात जिलों में संक्रमण दर अधिक होने के कारण कक्षा एक से आठ तक की पढ़ाई की अनुमति नहीं दी गई। इन जिलों में Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, चतरा, Deoghar, सरायकेला और सिमडेगा शामिल है। अब स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार इन जिलों में कोरोना संक्रमण की दर पाँच फीसदी से कम हो गई है। ऐसे में केंद्र सरकार द्वारा दिए गए सुझाव के तहत इन जिलों में भी स्कूल खोले जा सकते हैं। मुंबई में लूट की घटना को अंजाम देने वाला जामताड़ा से गिरफ्तार। मुंबई पुलिस ने Jharkhand के जामताड़ा पुलिस के सहयोग से मुंबई के शातिर अपराधी को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। गिरफ्तार शहबाज फखरुद्दीन अंसारी उर्फ सन्नी जामताड़ा थाना क्षेत्र के राखवन मोहल्ले में रहता था। बताया जाता है कि सन्नी मुंबई में एक गिरोह का संचालन भी कर रहा था।
बोकारो के केदला जंगल में शेर। झारखंड के बोकारो जिले के कसमार प्रखंड के हिसिम पहाड़ पर बसे गांवों हिसिम, केदला, त्रियोनाला व गुमनजारा के ग्रामीण पिछले दस दिनों से हिंसक पशुओं द्वारा आधा दर्जन से अधिक मवेशियों व बकरियों को मारने व घायल करने से भयभीत हैं। हालांकि ग्रामीण जंगली शेर के द्वारा मवेशियों को मारे जाने की बात कह रहे हैं। लगभग चार दशक बाद यहां के जंगलों में शेर देखने की बात सामने आने के बाद ग्रामीण दहशत में हैं। दहशत का आलम यह है कि लोग दिन में भी जंगल की ओर जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे। डायन के नाम पर प्रताड़ित महिला से बोले कोबरा बटालियन के कमांडेंट, समाज कहेगा देवी। 209 कोबरा बटालियन के कमांडेंट सुरेंद्र कुमार ने आयोजकों व सामाजिक संस्थाओं को आगे बढ़कर डायन के नाम पर प्रताड़ित महिलाओं की सूची उपलब्ध कराने को कहा है ताकि उन पीड़ित महिलाओं तक सरकारी योजना का लाभ पहुंचाया जा सके। इन दौरान डायन के नाम पर प्रताड़ित महिलाओं को सम्मानित भी किया गया। समारोह की अध्यक्षता पद्मश्री छुटनी महतो ने ही किया। समारोह में पद्मश्री छुटनी महतो ने कहा कि आर्थिक लाभ व निजी स्वार्थ के लिए ओझाओं व भूमाफियाओं द्वारा समाज में डायन के नाम पर अंधविश्वास फैलाया जाता है। झारखंड के हजारीबाग, चतरा समेत चार जिलों में इंटरनेट सेवा बंद। हजारीबाग के बरही में कल आपसी विवाद में रुपेश पांडे की मौत हो गई थी। इलाज के दौरान चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। वो नई टांड का रहने वाला था। घटना की जानकारी मिलने के बाद आक्रोशित लोगों ने दुलमुहा गांव आकर हंगामा मचा दिया। गुस्से में आकर दुलमुहा गांव के लोगों ने नई टांड के कई घरों में आग लगाने की कोशिश की और घर के बाहर खड़ी कार और बाइकों में आग लगा दी, जिसके बाद हालात और सुरक्षा को देखते हुए इंटरनेट कंपनियों ने चार जिलों कोडरमा, हजारीबाग, चतरा व गिरिडीह में इंटरनेट सेवा बंद कर दी है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि क्षेत्र में शांति व्यवस्था बनी रहे और कोई भी झूठी खबरें प्रकाशित न कर पाए। कोडरमा के पहाड़पुर स्टेशन के पास दो कोच बेपटरी। कोडरमा में आज बड़ा रेल हादसा टल गया है। हालांकि घंटों इंतजार के बाद अप लाइन और डाउन लाइन दोनों पर ट्रेनों का परिचालन शुरू हो गया। जानकारी के अनुसार एक खाली यात्री ट्रेन सोमवार की सुबह डाउन लूप लाइन से खुलकर गोमो की ओर आ रही थी, लेकिन ट्रेन स्टेशन से चंद कदम आगे बढ़ने के बाद पूर्वी केबिन के निकट इंजन से पांचवी तथा छठी कोच के बेपटरी हो गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.